Hi friends, मेरा नाम है Sagar Anand मैंने VTEC Mechanical Engineering करी है VIT के लोर से फिर मैंने M-TEC की रहा है TUD Germany से in Mechanical Engineering आज हम लोग ये देखने जा रहे हैं कि हम पढ़ते क्या है Mechanical Engineering में What do we study in Mechanical Engineering? Mechanical Engineering के विखर बात करें तो इसका application सबसे पहले हम देखते हैं किसमें होता है यह है गाड़ी इसमें में चीज है इसका इंजिन इसके इंजिन के बाद आता है इसका ब्रेटिंग सिस्टम जिस तरह से ब्रेक लगाए जाते हैं Thirdly, इसके steering system जिस तरह से हम इसको घुमाते हैं फिर आती है इसकी body जिसको हम कहते हैं chases और इसके tire tire में इसका है axle जिसके ओपर ये लगावा है plus इसकी tube हम देखना चाहेंगे कि engine के बारे में हम कौन से कौन से semester में पढ़ते हैं fuel injection, जब हम fuel डालते हैं फिर fuel का जलना और उसके बाद fuel निकलना रासली इसकी body हम कौन से कौन से subject में पढ़ते हैं कि हम material लें उसे तोड़े, मरोडे, जिस हिसाब से भी हम डिजाइन करना है उसे design करें और इसकी body लाना है Second application हम देखते हैं aeroplane aeroplane का design बहुत ही aerodynamic होता है aerodynamic का यह मतलब है कि हवा जब लगे तो वो जीती भी निकल जाए उसके उपर से बहती भी निकल जाए उसे hit करके उसे बहुत जादा force, stress यह pressure ना develop करें क्यूंकि aeroplane बहुत ही उचाई पे उड़ता है और बहुत ही तेज उड़ता है जो गाड़ी के engine से different है क्यूंकि हमें इसमें ज़्यादा propulsion चाहिए इसमें ज़्यादा हमें power चाहिए secondly, lastly इसके tires इसके tires गाड़ी के tires से और ज़्यादा भारी और और ज़्यादा मजबूती वाले होते हैं इसे land करानी के लिए तो second application है aeroplane हाई friends, I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो आप subscribe करिए हमारे चैनल को career kool the educational guru को रहे हमाएं साथ काम करते हैं Dr. Krishandar जो ex clinical psychologist है KGMU और Dr. Alpna Rastogi जो ex psychologist है Nipset की तो आपको कोई भी career related doubt हो, call करिए हमको दिये गए नमबर पर Thank you very much and subscribe to our channel